तो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका सिविल तेयारी पर अभ्यार्थियों के लिए मैंने आज से कुछ दिन पूर्व एक वीडियो बनाया था उस वीडियो में मैंने बहुत प्यार से पूरी जानकारी आपके समक्ष रखी बहुत सारे लोग मुझसे उसमें सहमत हो सकते लेकिन सत्यता के अधार पर अनुवो के अधार पर मैंने वो बात रखी थी हमने आयोग के समक्ष निवेदन किया था सबसे पहले मेंस के विद्यार्थियों के लिए कि बहिया इसकी डेट आप बढ़ाईए आवेदन दिया आयोग को निरने लेना था उसने फॉरेस्ट की बढ़ाई और डेट नहीं बढ़ाई उसके ठीक अगले दिन जब डेट नहीं बढ़ानी की बात आई तो मैंने कहा कि आप किसी ब्रह्म में ना रहें डेट नहीं बढ़ेगी इतने समय से MPPSC 19 की बात हो या उसे पुर्व की या उसे बाद की जो भी ऑथेंटिक जानकारी रहती है वो चैनल पर मैं आपको देता हूं यह बात कही थी मैंने कहा था अब हमारे हाथ में हैं कि हमने जो करना था वो कर लिया अब बचा हुआ समय सिंसेर विद्यार्थी के नाते सभी के ने किया भी आपका अधिकार था लेकिन आयोग ने आज सबसे पहले पीडियेफ में जो निरने दिया है उसको समझ लीजिए कि यहां पर मसला था की डेट बढ़ाने को लेकर जिसमें विज्यप्ति दो फरवरी दो हजार चोबीस के दौरा राज सिवा मुक परिक्षा का आ लिए लिए गया है कि राज सेवा मुक के परिक्षा 2023 का आयोजन का आयोजन आपका 11.3.2024 से 16.3.2024 पूर्व घोशित दिनांक जो पहले से घोशित दिनांक है उसी दिनांक को किया जाएगा तो इसमें मैंने कहा था कि भाई आप किसी ब्रह्म में ना रहें आपके पास समय कम हैं तैयारी में जुड जाएं आज की स्थिती में देखें तो आपके पास एक महीना भी शेश नहीं वचता 11 मार्च आज 12 फरवरी है और 28 की फरवरी होती है ये भी आपको ध्यान देना है बहुत सारे लोगों ने अपनी उर्जा आपने कुछ दिन 10 दिन इसमें गवा द आते हैं तो हमें एक चीज ये भी ध्यान रखना है कि हमारा लक्ष क्या है हम कई जगे अपने लक्षों को भूलने लगते हैं और हम मैंने कहा ना कि आपको इन सब चीजों में एक संविधानिक तरीके से बात रखने का अधिकार था वो किया भी गया लेकिन जो माहल बनाया वो आपका अधिकार है आपने अपनी लड़ाई लड़ी लेकिन आप क्या कह सकते हैं कि आयोग ने जो है डेट नहीं बढ़ाई डेट या थावत है तो बहुत सारी शुपकामना है जिन लोगों को जितना समय मिल रहा है अच्छे से जयारी करो बचे हुए 30 दिन में समर्प और दिए nay वेस्त ना करो आप हो सकता है कि कुछ लोग मुझसे सहमत हो आज हो कुछ लोग आयो और को कहेंगे कुछ लोग नहीं कहेंगे यह क्या होना था पर मैंने कहा जाता तो भीड़ जाओ अब आप आंदोलन करना चाहते हो आप स्वतंत्र हो आप जो भी करना चाहते हो पर ये भी दिहान रखें कि समय अवधी कम है परिक्षा विश्यों पर भी पढ़ाई करें आंदोलन में जाएं जो भी करें लेकिन टाइम से अपनी स्टेडि